Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि ऑल इंडिया में अभी second round के लिए 13 कॉलेजेज ऐड अभी हो गई हैं और दो कॉलेज पहले ऐड हो गई थी, तो टोटल 15 कॉलेजेज ऐड हो गई हैं, जिसमें 229 सीट्स second round के लिए ऐड हुई हैं। 225 सीट्स अभी ऐड हुई है, 14 seat पहले ऐड हो गई थी। इनमें से 13 seat को विड्रॉल भी किया गया है, लेकिन ये second round के लिए काफी बड़ा अमाउंट है और ये स्टूडेंट के लिए खुशी की बात भी है कि 225 सीट्स ऐड होने से जो बॉर्डर लाइन के कैंडिडेट थे उनको seat आसानी से मिल जाएगी। अभी कितनी कट ऑफ रहेगी, कितनी मार्क्स पर, कितनी रैंक पर seat मिलेगी, इसके नेक्स्ट के वीडियो में मैं आपको पूरा एनालिसिस करके बताऊंगा। लेकिन ये सबसे बड़ी खुशी की बात है कि इतनी सारी सीटें बढ़ने से कट ऑफ डाउन आएगी। अब मैं आपको बता दूं कि इसका जो शेड्यूल है वो रीशेड्यूल किया गया है। अभी जो लास्ट डेट 30 अक्टूबर थी mbbs admission की क्लोजिंग डेट, उसको बढ़ा के 5 नवंबर कर दी है और हर एक राउंड्स के जो डेट थे वो डेट भी आगे एक्सटेंड कर दी है। इसके साथ ही स्टेट की जो Counseling थी वो भी एक्सटेंड कर दी गई है। इसके साथ साथ जो रिजाइनिंग के लिए टाइम था वो भी बढ़ा दिया गया है, 16 नवंबर कर दिया गया है। और पीडब्ल्यूडी के लिए सर्टिफिकेट इश्यू करने के लिए बोर्ड के पास जो बोर्ड के समक्ष से प्रेजेंट होके पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट सर्टिफिकेट इश्यू करवाते हैं, वो डेट भी 16 नवंबर को रीओपन किया गया है। सॉरी 16 सितंबर तक के लिए रीओपन किया गया है उसको भी। तो ये डेट ये आ गई है, इसके बारे में नया शेड्यूल आ गया है। और मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि कौन-कौन से कॉलेजेस में seat ओपन हुई है। तो इसमें यूपी के 5 college हैं, तेलंगाना के 4 college हैं और राजस्थान के 4 college हैं। तो टोटल ये 13 कॉलेजेस हैं। वो आप यहाँ लिस्ट देख सकते हैं, MCC की वेबसाइट पर ये अवेलेबल है। और all india quota के लिए जो सीट्स हैं वो टोटल seat 225 सीट्स हैं। हालांकि इनमें से 13 seat को विड्रॉल किया है, वो 13 seat जो विड्रॉल किया है वो भी आप यहाँ देख रहे हैं। इन इन सीट्स को यहाँ विड्रॉल किया गया है, एक एक seat एक एक कॉलेजेस में है, तो वो यहाँ देख सकते हैं कौन कौन सी seat को विड्रॉल किया है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर 224 यानी विड्रॉल करने के बाद में 224 second round के लिए ये सीटें आ गई हैं, जो एक बहुत बड़ा अमाउंट है। अब मैं आपको बता दूं, इसका शेड्यूल देख लेते हैं हम एक बार। तो first round तो कंप्लीट हो ही चुका है। अभी second round की जो registration की डेट है वो registration की डेट 16 सितंबर तक है, 13 से 16 सितंबर तक रखी गई है। चॉइस फिलिंग की जो डेट है वो 16 से सॉरी 6 सितंबर से 16 सितंबर 24 तक रखी गई है। लास्ट वाले दिन आप इसमें 4 बजे चॉइस लोग कर सकते हैं 16 सितंबर को। अब रिजल्ट आएगा 19 ऑफ सितंबर को और रिपोर्टिंग होगी 20 से 27 सितंबर 24 को।
अब एक बार थर्ड राउंड का देख लेते हैं। तो थर्ड राउंड के registration थर्ड अक्टूबर से स्टार्ट हो गए, एट अक्टूबर तक रहेंगे और चॉइस फिलिंग की जो डेट रहेगी वो फाइव से लेके एट अक्टूबर तक रहेगी। रिजल्ट इलेवन अक्टूबर को आ जाएगा। ऐसे ही stray vacancy round का registration 22 से लेके 25 तक रहेगा और चॉइस फिलिंग 23 से लेके 26 तक रहेगी और रिजल्ट 29 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग 30 अक्टूबर से लेकर के फिफ्थ ऑफ नवंबर 24 तक रहेगी। यहाँ पांच दिन के लिए, छह दिन के लिए और एक्सटेंड किया गया है admission की क्लोजिंग डेट को। तो ये शेड्यूल रिवाइज शेड्यूल है MCC का। अब एक बार स्टेट का शेड्यूल देख लेते हैं हम। तो स्टेट का first round कंप्लीट हो चुका है, सभी स्टेट्स का, ऑल इंडिया का भी कंप्लीट हो चुका है। second round की अगर स्टेट की हम बात करें तो second round counseling state की रहेगी 11 से 27 सितंबर और इसमें लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी फिफ्थ अक्टूबर 24। थर्ड राउंड की देखिए स्टेट की, तो थर्ड राउंड की जो Counseling डेट रहेगी नाइन्थ अक्टूबर से एटीन्थ अक्टूबर रहेगी और लास्ट डेट 23 अक्टूबर रहेगी ज्वाइनिंग के लिए स्टेट की। stray vacancy round में ट्वेंटी फिफ्थ से लेके 29 तक Counseling डेट रहेगी और last date joining fifth of November 24 रहेगी। ये सभी के लिए है, all india quota के लिए भी है और स्टेट के लिए भी है। इसमें फर्स्ट अक्टूबर से ये सेशन स्टार्ट हो रहा है। तो ये मैंने आपको जानकारी दे दी दे दी है और ये चॉइसें अभी पोर्टल पे डाल दी हैं। आप ये नई कॉलेजों की चॉइस फिल कर सकते हैं पुरानी कॉलेजों के साथ में। तो नई college अवश्य डालें, डालना न भूलें। अगर जो बॉर्डर लाइन के कैंडिडेट हैं उनको तो डालनी ही डालनी है, बाकी जो कैंडिडेट्स अपने स्टेट में लेना चाहते हैं वो स्टेट की चॉइसें फिल कर दें इसमें। तो ये जानकारी थी नए शेड्यूल के बारे में और नई college ऐड हुई उसके बारे में। बाकी अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।